तो अभी आपने जो इंट्रो वीडियो देखा है, इस इंट्रो वीडियो को मैंने मोबाइल से क्रिएट किया है। तो आप भी ऐसा इंट्रो वीडियो मोबाइल से बना सकते हो। तो इसके लिए आपको kinemaster ऐप को फ्री में प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना होगा। और इस वीडियो बनाने के लिए मैंने जो मटेरियल्स यूज किया है उन सब का डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने kinemaster ऐप को ओपन कर लिया है। तो उसके बाद आपको इस मीडिया पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको इमेज एसेट्स पर जाना होगा और यहाँ पे जाके आपको व्हाइट बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों इस इमेज का जो लेंथ है इसको आपको थोड़ा बड़ा कर देना होगा। तो इस तरीके से मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया पर जाना होगा और आपका चैनल का जो लोगो है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। तो मैं अपना लोगो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरा जो लोगो है वो स्क्वायर साइज में है, तो इसको आपको राउंड कर लेना होगा। तो उसके लिए मुझे क्रॉपिंग पर जाना होगा और यहाँ पे मास्क को मुझे एनेबल कर देना होगा और यहाँ पे जो शेप है इसको राउंड कर देना होगा। उसके बाद मैं इसको राउंड शेप में कर लेता हूँ। इस तरीके से आपको इसको राउंड शेप में कर लेना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो लोगो है वो राउंड शेप में आ गया है। उसके बाद इसका जो साइज है आपको थोड़ा छोटा कर देना होगा, तो इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। उसके बाद इस लोगो को आपको मिडिल में रख देना होगा, तो मैं यहाँ पे मिडिल पे रख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों इस लोगो का जो लेंथ है उसको मुझे थोड़ा बड़ा करना है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस तरीके से मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपको फिर लेयर पर क्लिक करना होगा, मीडिया पर जाना होगा और यहाँ पे आपको इमेज एसेट्स पर क्लिक कर देना होगा और यहाँ से आपको एक वाइट इमेज चूज़ कर लेना होगा। तो मैं फिर इस वाले इमेज को चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद इसका जो साइज है उसको आपको थोड़ा बड़ा कर देना होगा। तो इस तरीके से मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ और इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्रॉपिंग पर जाना होगा और यहाँ पे आपको मास्क को एनेबल कर देना होगा और यहाँ पे जो फीदर का ऑप्शन है इसको आपको थोड़ा बढ़ा देना होगा। तो इसको आपको 24 या फिर 25 कर देना होगा। तो मैं इसको 24 कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसका जो साइज़ है इसको भी मुझे थोड़ा बड़ा करना है, तो मैं इस तरीके से इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे एकदम जो व्हाइट इमेज है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको लेफ्ट में एक की का ऑप्शन दिख जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको इस इमेज को थोड़ा सामने लाना होगा और यहाँ पे जो ये वाला व्हाइट इमेज है इसको आपको थोड़ा ऊपर कर देना होगा। इसको फिर राइट पे लाना होगा, इसको फिर ऊपर कर देना होगा, फिर इसको राइट पे लाना होगा, फिर इसको ऊपर कर देना होगा, फिर इसको राइट पे लाना होगा, फिर इसको थोड़ा ऊपर कर देना होगा, फिर इसको राइट पे लाना होगा और फिर इसको थोड़ा ऊपर कर देना होगा। तो अब ये किस तरीके से रेडी हो गया मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ।
उसके बाद दोस्तों आपको नीचे वाला जो इमेज है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा और यहाँ पे ट्रिम एंड स्प्लिट पर जाना होगा और यहाँ पे आपको स्प्लिट पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों इस इमेज को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा और इसका जो साइज़ है इसको आपको बहुत छोटा कर देना होगा। मैं इसको बहुत छोटा कर देता हूँ और इसको इस तरीके से एडजस्ट यहाँ पे कर लेता हूँ। और उसके बाद आपको क्रॉपिंग पर क्लिक कर देना होगा और यहाँ से इस इमेज को आपको पतला कर देना होगा। तो मैं इस तरीके से पतला कर देता हूँ और इसका जो साइज़ है इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। उसके बाद इसको आपको नीचे लाना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको फिर इस इमेज को सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पे की वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा और इसको थोड़ा सामने करना होगा, इसको थोड़ा ऊपर कर देना होगा, इसको थोड़ा सामने करना होगा, फिर इसको थोड़ा ऊपर कर देना होगा, इसको थोड़ा सामने करना होगा, फिर इसको थोड़ा ऊपर कर देना होगा। इस तरीके से आपको इसको फिर सामने लाना होगा और इसको ऊपर कर देना होगा। और जब ये इमेज पूरा ऊपर चला जाए तो उसको आपको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना होगा और यहाँ पे आपको रख देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको फिर इमेज को सिलेक्ट करना होगा, की पर क्लिक करना होगा, इसको थोड़ा सामने करना होगा, इसको थोड़ा नीचे करना होगा, इसको थोड़ा सामने करना होगा, इसको फिर थोड़ा नीचे कर देना होगा, इसको थोड़ा सामने करना होगा, फिर इसको थोड़ा नीचे कर देना होगा। दोस्तों बेसिकली हमने यहाँ पे एक एनिमेशन क्रिएट किया है। तो अब मैं आपको इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो अब आपको इसको एक्सपोर्ट कर लेना होगा। तो यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे सेव एज वीडियो करना होगा, तो ये एक्सपोर्ट हो जाएगा। और तो जब आपका एनिमेशन एक्सपोर्ट हो जाएगा उसके बाद आपको फिर kinemaster ऐप को ओपन कर लेना होगा, फिर मीडिया पर जाना होगा और यहाँ पे आपको एक टेम्पलेट चूज़ कर लेना होगा। तो मैंने डाउनलोड करके रखा है पहले से, उस टेम्पलेट को मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। तो इस टेम्पलेट को मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो क्या करना होगा, इस वीडियो का साढ़े चार सेकंड वाले ऑप्शन पर आपको जाना होगा। तो यहाँ पे मैं साढ़े चार सेकंड पर चला जाता हूँ। उसके बाद आपको लेयर पर जाना होगा, मीडिया पर जाना होगा और जिस वाले एनिमेशन को आपने अभी क्रिएट किया उस एनिमेशन को आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना होगा। उसके बाद आपको इस एनिमेशन को सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पे आपको एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिख जाएगा नीचे, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से रेडी हो गया है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये अच्छी तरीके से एकदम रेडी हो गया है। उसके बाद दोस्तों आपका चैनल का जो नेम है उस नेम को आपको यहाँ पे ऐड करना होगा। इसके लिए आपको लेयर पर जाना होगा, टेक्स्ट पर जाना होगा और यहाँ पे आपका जो चैनल का नेम है आपको यहाँ पे लिख देना होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Digital Nisam.
उसके बाद इस टेक्स्ट का जो कलर है इसको आपको ब्लैक कर लेना होगा, क्योंकि इसका जो बैकग्राउंड है वो व्हाइट है। तो मैं यहाँ पे कलर पर जाता हूँ और इसका जो कलर है ब्लैक उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और इसका जो फॉन्ट है वो भी मुझे चेंज करना है, तो इसलिए मुझे फॉन्ट पर जाना होगा और यहाँ से आप कोई भी फॉन्ट चूज़ कर सकते हो। तो मैं इस वाले फॉन्ट को चूज़ कर लेता हूँ। और इस टेक्स्ट को और भी ग्लो करने के लिए आपको यहाँ पे एक शैडो का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा, इसको एनेबल कर देना होगा और इसको थोड़ा आपको जो डिस्टेंस है इसको आपको थोड़ा बढ़ा देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आउटलाइन पर क्लिक करना होगा और इसको भी एनेबल कर देना होगा। और यहाँ पे जो वेट है इसको आपको कम कर देना होगा, आपको तीन कर देना होगा। और आपका जो चैनल का नेम है उस पर आपको एनिमेशन ऐड करना होगा, तो इसके लिए आपको उस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना होगा, इन एनिमेशन पर जाना होगा और यहाँ पे आपको एक एनिमेशन दिख जाएगा लेटर बाय लेटर, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। और यहाँ पे इसका जो लेंथ है इसको आपको 1.5 सेकंड कर देना होगा। दोस्तों यहाँ पे मेरा जो 3D intro है वो एकदम 100% रेडी हो गया है। तो अब मैं इसको आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आपका 3D intro एकदम 100% रेडी हो गया है। तो इसको एक्सपोर्ट करने के लिए आपको इस वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना होगा। तो आपका जो 3D intro है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much for watching, bye bye.